अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. मैं हूं saman usman। आज मैं जिस प्रोडक्ट का आपके साथ रिव्यू कर रही हूं ये है chiltanpure का नीम पाउडर, जो कि पिंपल्स के लिए और इन सब चीज़ों के लिए यूज़ होता है। ये काफ़ी बड़ा जार है, आप लोग देख सकते हैं। आप इसे ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं। और ये इस जो प्रोडक्ट है नीम पाउडर, ये बहुत बहुत बेस्ट है ऑयली स्किन वालों के लिए और उन स्किन वालों के लिए जिनके फेस के ऊपर बहुत बहुत ज़्यादा पिंपल्स होते हैं, ठीक है। कुछ लोग इसको खाते भी हैं, लेकिन आपने इसको खाना नहीं है, इसको सिर्फ आपने अपने फेस के ऊपर अप्लाई करना है। अगर किसी के कम एक्नी है वो भी मैं आपको बता देती हूँ, और ज़्यादा है उनका भी। अंदर से ये देख सकते हैं आप कितना बड़ा जार है, और अंदर से भी इसके ऊपर ये एक लिड लगी होती है ताकि इसके अंदर नमी ना आए, ठीक है। और ये इस तरह बहुत ही फ़ाइन पाउडर है इसका, आप देख सकते हैं। ये पड़ा पड़ा अक्सर डार्क कलर का भी हो जाता है, तो इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं कि आप इसको फेंक दें, ठीक है। ये बहुत बहुत ज़्यादा बेस्ट है फॉर पिंपल्स के लिए। आपने इसका फुल फेस के ऊपर मास्क लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसकी जो तासीर है वो थोड़ी गर्म होती है। जहाँ जहाँ आपके पिंपल्स हैं आप मास्क मास्क बना के उधर अप्लाई कर लें। इससे ये हो जाता है कि आपका जो नीम पाउडर है ये कड़वा होता है, उससे आपके जो पिंपल्स हैं वो बैक्टीरिया को ख़त्म कर देता है और आपका जो पिंपल है वो ड्राई होके गिर जाता है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। हाँ, ऐसा है कि जिन लोगों के फेस के ऊपर कम पिंपल्स हैं और वो पूरा फेस के ऊपर इसका मास्क बना के अप्लाई करते हैं तो उनके फेस के ऊपर जो दबे हुए दाने होते हैं वो भी निकलना स्टार्ट हो जाते हैं। उसके अलावा इसके ऊपर इन्होंने ये इस्तेमाल करने का तरीका बताया हुआ है और फिफ्टीन मिनट्स के लिए आपने लगाना है। ये सारा जो जो तरीका बताया हुआ है बिल्कुल उसी तरीके के साथ आपने इसको अप्लाई करना है, ठीक है ना। इसका पूरा पेस्ट अपने फेस के ऊपर लगाने के बाद भी आपको थोड़ी थोड़ी सी ईचिंग होगी, तो आपने उसकी टेंशन नहीं लेनी, ठंडे पानी से बाद में इसको वॉश कर लेना है, ठीक है। कोई इसका साइड इफ़ेक्ट कुछ भी नहीं है, बेस्ट है, रिकमेंडेड है। Anti acne anti bacterial clay के तौर पे ये फेमस है और ये chiltanpure का अच्छा है, ठीक है। ये डीप क्लीन भी करता है। अच्छा, और जो नीम का ये जो पाउडर है ये वाइटनिंग इफ़ेक्ट नहीं देता। अगर कोई वाइटनिंग पर्पज़ के लिए इसको यूज़ कर रहा है तो ये नहीं है, ये पिंपल्स के लिए रिकमेंडेड है। अगर किसी की स्किन के ऊपर एक्नी है उसके लिए रिकमेंडेड है, but not for whitening purpose, उसके लिए बिल्कुल भी नहीं है। और आपने इसको खाना नहीं है, आपने इसको अपनी स्किन के ऊपर अप्लाई करना है। चाहे विंटर्स हों समर्स हों, आप हर तरह के वेदर के ऊपर इस वेदर में इसको अप्लाई कर सकते हैं। और जो है ये हर एज की गर्ल्स भी इसको यूज़ कर सकती हैं, क्योंकि ये हर्बल है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ठीक है ना। फिर भी अगर आपने इस पाउडर से रिलेटेड कोई भी बात पूछनी है तो आप पूछ सकते हैं। अगर किसी की स्किन के ऊपर बहुत ज़्यादा ये रिएक्शन करे तो वो चाहे तो इसको मुल्तानी मिट्टी के साथ भी मिक्स करके अप्लाई कर सकते हैं, तो इससे इससे आपके ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं होंगे, ठीक है। फिर भी कुछ पूछना हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में इससे इससे रिलेटेड पूछ सकते हैं। Thank you so much.